जब से Odisha का दुखद ट्रेन हादसा हुआ है, तब से कई एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि अगर coromandel express में कवच सिस्टम लगा होता तो शायद ये हादसा रोका जा सकता था। पर आखिर एक कवच सिस्टम है क्या, चलिए जानते हैं, लेकिन उससे पहले हमारे à2 motivation चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। अब कवच सिस्टम के बारे में जानते हैं। दरअसल जब भी कोई ट्रेन किसी दूसरी ट्रेन से टकराती है तो उसके सिर्फ दो कारण हो सकते हैं, या तो इस ट्रेन के ड्राइवर से कोई सिग्नल मिस हो गया हो या फिर ट्रेन के सामने विजिबिलिटी बिल्कुल ही कम हो। ऐसी सिचुएशन में ट्रेन हादसों को रोकने के लिए रेलवे ने एक सिस्टम बनाया है जिसका नाम है कवच सिस्टम, जिसमें electronic और रेडियो फ्रिक्वेंसी डिवाइसेस ट्रेन और ट्रैक पर लगाए जाते हैं, जिससे जब भी कोई दो ट्रेन एक ही पटरी पर चलकर आमने सामने आ जाती है तो दोनों ही ट्रेन में लगे कवच सिस्टम की वजह से दोनों में ऑटोमेटिक ब्रेक लग जाते हैं और ट्रेन हादसा होने से बच जाता है। लेकिन coromandel express में यह सिस्टम नहीं लगा हुआ था, जिसकी वजह से हादसा हुआ, ऐसा कहा जा रहा है। वैसे गाइस, आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और ऐसे अमेजिंग इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक।